वैवाहिक संबंध स्थापित करने के पहले हर माँ बाप चाहते हैं कि लड़के और लड़की की कुंडलियों को किसी विद्वान पंडित को दिखाकर मिलान करवाई जाए और ये मालूम किया जाए कि विवाह उचित रहेगा या नहीं। यहाँ विवाह उचित रहेगा या नहीं, इसमें हम केवल एक पहलू यानी कि कुंडली का मांगलिक होना और विवाह के संबंध में निर्णय लेना पर विचार शेयर करेंगे। आपने कई बार यह सुना होगा कि लड़के की कुंडली मांगलिक है या लड़की की कुंडली मांगलिक है, परिणामतः विवाह नहीं हो सकता है, ऐसा कुछ विद्वान लोग, विद्वान पंडित कहते हैं। यहाँ हम पहले यह चीज़ जान ले कि ये मंगल कुंडली होना यानी कि कुंडली का मांगलिक होना यह क्या होता है। सरल शब्दों में यदि हम कहें तो कह सकते हैं कि जब किसी जातक की लग्न कुंडली में मंगल ग्रह प्रथम भाव में, चतुर्थ भाव में, सप्तम भाव में, अष्टम भाव में या द्वादश अर्थात बारहवें भाव में हो तो कहा जाता है कि वह कुंडली एक मांगलिक कुंडली है। लेकिन क्या हर दशा में यह जो मंगल ग्रह का इन भावों में बैठना अशुभ अर्थात मंगल ही होता है? क्या कभी यह शुभ नहीं हो सकता है? क्या इसका कोई तोड़ जिसे हम परिहार कहते हैं नहीं हो सकता है? इसी पर हम आपके साथ विचार शेयर करने जा रहे हैं। मैं आपको ये चीज़ बता दूं कि इसमें कोई शक नहीं है कि जब कुंडली के first, fourth, seventh, eighth and twelfth houses में से किसी भी हाउस में मंगल होता है तो हम उसे मांगलिक कुंडली कहते हैं। और यह चीज़ तो हम थोड़ा सा पैसा देकर किसी कंप्यूटर वाले से जिसके पास ज्योतिष का सॉफ्टवेयर हो, उससे यदि हम कुंडली निकलवाते हैं, मिलान करते हैं तो मालूम पड़ जाता है कि वह जातक मांगलिक है या नहीं। लेकिन सॉफ्टवेयर तो वही चीज़ बतलाएगा ना जो उसे कोडिंग के द्वारा निर्देश दिए गए हैं। लेकिन अगर किसी कुंडली को सॉफ्टवेयर ने मांगलिक बताया है, यह हो सकता है कि वह उस स्तर तक मांगलिक या अशुभ नहीं हो जिस स्तर पर हम उसके लिए सोच रहे हैं। और यह आपको एक ज्योतिषविद ही बता सकता है कि मंगल की स्थिति कैसी रहेगी। सामान्यतया हम जानते हैं कि मांगलिक कुंडली लड़के की है तो लड़की भी मांगलिक होनी चाहिए, लड़की की है तो लड़का मांगलिक होना चाहिए। परंतु किस स्थिति में, ये तो हमने केवल ये देखा कि इन पांच भावों में से किसी भाव में यदि मंगल बैठा हुआ है तो वह कुंडली मांगलिक है। लेकिन कुछ स्थितियां ऐसी बनती है कि जब इन पांच भावों में मंगल होता भी है लेकिन फिर भी वह मांगलिक ना होकर मंगल का एक परिहार होता है, तोड़ होता है और इतना अशुभ नहीं होता है। कब नहीं होता है कि जब इन पांचों घरों में से किसी भी घर में मेष राशि में यदि मंगल बैठा हुआ हो, मेष राशि का मालिक मंगल ही होता है और अपने घर में बैठा होने के कारण वह अपने घर को दोषयुक्त कभी भी नहीं होने देता है। दूसरी बात है कि अगर इन पांचों घरों में से किसी भी घर में यदि वृश्चिक राशि में मंगल बैठा हुआ है तो भी वह मंगल का परिहार है। आप ज़्यादा परेशान ना हो और अमांगलिक जो जीवन साथी है उसके लिए तलाश कर सकते हैं। ऐसे ही यदि मान लीजिएगा कि मकर राशि में, यानी कि जो दसवीं राशि होती है, वहाँ मंगल बैठा हुआ है तो मकर राशि में मंगल उच्च का होता है और ऐसी स्थिति में भी वह मंगल खराब नहीं होता है और अमांगलिक के साथ विवाह संबंध हो सकते हैं। यहाँ मैं आपको मंगल दोष के लिए यह कहने जा रहा हूँ कि जब मंगल मेष राशि में ना हो, वृश्चिक राशि में ना हो, मकर <coughs> राशि में ना हो, और वह किसी अन्य राशि में इन पांचों भावों में से किसी भाव में है तो निश्चित रूप से मांगलिक दोष बनता है। और यह मांगलिक दोष थोड़ा सा और अच्छा तब हो जाता है कि तब हो जाता है जबकि अगर मंगल के साथ में सूर्य बैठा हुआ है या मंगल सूर्य को पूर्ण दृष्टि से या सूर्य मंगल को पूर्ण दृष्टि से देख रहा है या मंगल जो जिन पांच भावों में है, सूर्य उन्हीं पांच भावों में से किसी भाव में बैठा हुआ है, तो ऐसी स्थिति में भी हम यह कहेंगे कि वह जो कुंडली है वह बेहद मांगलिक है। एक तरह से एक ताकतवर मांगलिक कुंडली वह बन जाती है। लेकिन यहाँ एक चीज़ को आप ध्यान रखें कि यदि जातक की कुंडली और जिस लड़के या लड़की के साथ विवाह होने जा रहा है, दोनों की कुंडली में यदि मिलान कराने पर 27 या अधिक गुण मिल जाते हैं तो एक एक के मांगलिक होने पर उसका यह परिहार है कि वह विवाह संपन्न हो सकता है। जैसे लड़का यदि मांगलिक है, लड़की मांगलिक नहीं है, लेकिन छत्तीस में से 28 गुण मिल रहे हैं, 27 या इससे अधिक हो गए ये, इसलिए विवाह संपन्न किया जा सकता है। इसके अलावा जो परिहार है वह यह है कि यदि मंगल के साथ में शनि है या मंगल के साथ में गुरु है या मंगल के साथ में राहु है या मंगल के साथ में केतु है या ये ग्रह आमने सामने अर्थात एक दूसरे को पूर्ण दृष्टि से देख रहे हैं, तब भी कुंडली में मंगल का परिहार माना जाता है। तो ये इस तरह से मैंने आपको ये चीज़ बताई कि कब हम ये कहेंगे कि एक कुंडली मांगलिक है और कब हम ये कहेंगे कि मांगलिक दोष है। साथ ही साथ मांगलिक दोष का परिहार क्या है, यह भी मैंने आपको इसकी जानकारी दी। यदि मांगलिक दोष है ऐसा महसूस करते हैं तो ऐसी परिस्थिति में विद्वान ज्योतिष से पूछकर इसका उपाय अवश्य करना चाहिए ताकि समय पर विवाह संपन्न हो सके। वैसे तो मान्यता है कि 28 वर्ष तक मंगल दोष काम करता है, परंतु मंगल ग्रह है, ये तो पूरी ज़िंदगी ही काम करेगा। ऐसे में आपको बताया जा सकता है कि आप मूंगे की अंगूठी धारण करें, यानी कि जिस जातक की मांगलिक कुंडली है और मंगल दोष है, उसे मूंगे की अंगूठी धारण करनी चाहिए, उसे गुड़ का दान करना चाहिए, उसे श्री हनुमान जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए, हनुमान चालीसा, सुंदरकांड आदि का जप करना चाहिए, मंगलवार का व्रत रखना चाहिए। मैं समझता हूँ कि आपने ये मंगल मांगलिक कुंडली का होना, मंगल दोष होना और उसके परिहार इसके संबंध में सही तरीके से समझ लिया होगा। जय श्री कृष्ण।